हेलो फ्रेंड्स आज हम एक और नए विशे पर बात करेंगे वो है टोसिज या डूपिंग ऑफ लेड या आंग की पलक नीचे गिरे होना अब यह जब प्रॉब्लम बच्चों में होती है तो पेरेंट उसके लिए बहुत वरेड होते हैं और कब उसका ट्रीटमेंट कराया जा तो उसमें जो हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टन दो दिन चीज़े होती है हम यह देखते हैं कि बच्चे की उमर कितनी और पलक कितनी नी जाए अगर आंक में जा रही हो और उस तरह की कोई दिक्कत ना मतलब स्वेय टोस ना हो तो उन केसे में के लिए चार साल की उमर के बाद ही करते हैं ताकि हम लिड को अच्छे से डवैलप होने देते हैं उसके बाद ही सरजरी करते हैं फिर लोगों का कुस्चिन होता है कि ह जानी चाहिए और सेफ भी है और किस तरीके से करनी है टोसिस वाले केसे में और बहुत इमपॉर्टन चीज है हम यह देखने की सुरत है किसी एक आंख की विशन कम तो नहीं है चाहिए वो चश्मे का नंबर देना बहुत जरूर है वो चेक होना चाहिए दूसरा कोई आंख ल उसके बाद आप किसी भी एजभी करा सकते हैं सिरफ उसके बाद एक इश्यु रहता है विध्र को पैरेंट्स को साइक लोजीकल एफेक्ट करता है और कोई मेडीकल इंडिकेशन नहीं है कि हम उसको चार साल पे ही करना है हम उसको दस साल की एचे भी कर सकते हैं वो एंटाइरली इट दिसकेशन बिट्वीन डॉक्टर एंड पेशेंट वो और अच्छे से मगर एक्स्प्रेइन करें तो कर सकते हैं होफुली आप इन्फरमिशन आपके लिए यूस्फुल रही थांक यू